अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। Newfoundland Labrador virtual job fair जो 24 जनवरी 2024 को मिडल ईस्ट साउथ एशियन का होने जा रहा है, ऑनलाइन वर्चुअल जॉब फेयर होगा। ये वीडियो कॉल से आप लोगों से interview इसका लेंगे। यहाँ पे मोस्टली जो interview लिए जाते हैं वो वीडियो कॉल से ही लिए जाते हैं। काफ़ी लोग इस टेंशन में हैं कि हमसे वो कैसे interview लेंगे, कैसे हम ऑनलाइन आएंगे, कौन से question आपसे वो कौन से question पूछेंगे। तो इसके रेलिवेंट जो भी question वो आप लोगों से पूछेंगे, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आप लोगों ने इसकी तैयारी कर लेनी है ताकि जब आपका interview हो तो आप ऑलरेडी से तैयार हों उसके लिए। अब जो interview canada में लिया जाता है ऑनलाइन jobs का, वो काफ़ी डिफरेंस है बानिस्बत पाकिस्तान एंड इंडिया से। वहाँ पे interview लिए जाते हैं वो और टाइप के होते हैं, जो canada में interview लिए जाते हैं ये और टाइप्स के होते हैं। बिग डिफरेंस है इनमें और अभी आपको खुद भी पता चल जाएगा कि क्या डिफरेंस है इनमें। अच्छा, जो canada में online interview लिया जाता है वो मोस्टली गूगल मीट्स के ऊपर interview लेते हैं। हो सकता है वो किसी और वेबसाइट से लें तो वो आपको उसका लिंक भेज देते हैं और उसमें टाइम वगैरह सारा मेंशन होता है। वो आपने ईमेल अपनी चेक भी करनी है और उसमें टाइम भी उसमें मेंशन होगा और आपको वो लिंक भी उन्होंने भेजा होगा। तो आपने अपने मोबाइल से या लैपटॉप से जिस पे भी ऊपर आपने ऑनलाइन आना है, बिफोर आपने 15 मिनट पहले आपने रेडी बैठ जाना है। मैं तो आपको ये रिकमेंड करूंगा कि 30 मिनट आपने पहले सब कुछ रेडी कर लेना है और जो उसके ऊपर टाइम है आपने उससे 5 मिनट पहले ऑनलाइन आने की उसको रिक्वेस्ट भेज देनी है। वो फिर आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करेंगे और फिर आप ऑनलाइन फेस टू फेस आप आ जाएंगे। जो भी वहाँ पे एम्प्लॉयर होगा या इमिग्रेशन ऑफिसर भी बैठा होगा तो वो आपसे question करेंगे और आपने उनके आंसर उनको देने हैं। तो सबसे पहला जो वो question करेंगे आपको, फर्स्ट question वो आपसे करेंगे वो can you tell me about yourself, कि आप अपने बारे में बताएं, या वो आपको कह सकते हैं प्लीज इंट्रोडक्शन योरसेल्फ। तो ये दोनों ही सेम है, आपने अपना तारुफ उनको करवाना है। फॉर एग्जांपल आपने कहना है my name is Usman Ghani और फिर आपने उनको ये भी कहना है thank you for inviting me for online interview. तो आपने ये उनका thank you भी अदा करना है। फिर आपने बताना है कि आप किस कंट्री से हैं, किस सिटी से हैं। फॉर एग्जांपल आप पाकिस्तान से हैं तो आपने उनको कहना है इस्लामाबाद पाकिस्तान से। फिर आपने अपना उनको बैकग्राउंड बताना है कि आपके किस काम में आपका एक्सपीरियंस है, आपकी एजुकेशन क्या है, किस में आप एक्सपर्ट हैं, कौन से आपके पास स्किल है। पर सेल्फ आपका इंट्रोडक्शन होता है, आपने उसको बहुत लंबा भी नहीं करना है, शॉर्ट करना है। ऐसा ना हो कि आप इतना लंबा करें और जो एम्प्लॉयर आपको हायर करने आया है या इमिग्रेशन ऑफिसर साथ बैठे होंगे कि वो आपका ये सुनते रहें कि ये तो बंदा चुप भी नहीं हो रहा है। तो इसको भी आपने शॉर्ट रखना है।
बेस्ट ये है कि जो आपने अपनी सीवी अपलोड की है, जब आप अप्लाई कर रहे थे, रजिस्ट्रेशन आप अपनी कर रहे थे NewFoundland में, तो वो सीवी का प्रिंट आउट आपने करके अपने साथ टेबल पे रख लेना है, ताकि आपको ये पता हो कि आपने जो सीवी अपलोड किया है उसमें क्या आपने अपना वर्क एक्सपीरियंस लिखा है, कौन से स्किल लिखे हैं, कौन सी लैंग्वेज आपने उसमें लिखी है, वो आपको पता होगा। तो बेस्ट ये है कि वो आपके सामने पड़ी हो तो आप उसको देख के ही बताते जाएं। बाकी एक और भी आपको मैं बात यहाँ पे बताता चलूँ, आपने थोड़ा फ्रेश होके बैठना है, कॉन्फिडेंस लेवल के साथ बैठना है, ताकि उनको ये पता चले कि आप वाकई आप वाकई कोई interview देने आए हैं। आपके फेस पे स्माइल होनी चाहिए, आप हैप्पी होने चाहिए। ऐसा ना हो कि आपका वो फेस उनको ऐसा लगे कि इस, इसका तो कोई कॉन्फिडेंस लेवल भी नहीं है। तो आपने रेडी होके आना है कि आप interview दे रहे हैं। एक और बात आपको मैं यहाँ बताता चलूँ जो काफ़ी लोग ऐसे नहीं करते हैं, आपने जब भी अपने मोबाइल से आना है या लैपटॉप से आना है तो आपने कैमरे में देखना है, आपने स्क्रीन पे नहीं देखना, क्योंकि काफ़ी लोग स्क्रीन पे देखते हैं तो वो उनको ये लगता है कि इनका कॉन्फिडेंस लेवल ही नहीं है। जब आप कैमरे में देखेंगे आपका आइज टू आइज कंटेंट उनके साथ होगा तो वो उनको अच्छा लगेगा कि ये वाकई ही अपने कॉन्फिडेंस लेवल के साथ अपना interview दे रहे हैं। आपने करना है और थर्ड आपने ये करना है, जो आपका बैकग्राउंड हो और आपका ये जो आपका हेड है ये भी बहुत ऊपर ना हो, इतना हो कि बस ये कैमरे में यहाँ तक आपका कवर हो और आप दरमियान में बैठे हुए हो स्क्रीन के। ये आपने सबसे पहले रेडी कर लेना है अपना, और उसके बाद आपका जो सेल्फ इंट्रोडक्शन हो जाएगा तो वो आप लोगों ने देना है। तो वो आपसे सेकंड question जो करेंगे, why are you interested working in Canada, कि आप canada में यहाँ पे क्यों काम करना चाह रहे हैं या क्यों यहाँ पे आना चाह रहे हैं, आपसे वो ऐसा question करेंगे। तो आपने उनका आंसर देना है, है peaceful environment above all, Canada in one of the safest and most friendly working in Canada, कि यहाँ पे canada बहुत पीसफुल कंट्री है, सेफेस्ट कंट्री है, यहाँ पे जो लोग काम करते हैं वो फ्रेंडली है यहाँ पे, तो वहाँ पे स्किल की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है, अपने आप को बंदा वहाँ पे ग्रो कर सकता है, तो इसलिए मैं इंटरेस्टेड हूँ कि canada में मैं jobs करूँ, इस वजह से मैं canada यहाँ पे आना चाह रहा हूँ। तो ये आपने उनको बताना है कि मैं यहाँ पे काम करने के लिए क्यों आ रहा हूँ। वो फिर थर्ड question जो आपसे पूछेंगे, why are you the best candidate for the role, कि आप इस रोल के लिए, इस जॉब के लिए आप क्यों बेस्ट हैं। तो आपने उनको कहना है I am the best candidate for this job, I am a passionate, कि मैं इस जॉब के लिए अपने आप को बेस्ट कैंडिडेट समझता हूँ, मेरे पास इस जॉब का स्किल है, और फाइव ईयर का स्किल है, टेन ईयर का स्किल है, जो भी आपके पास स्किल है उस रेलिवेंट jobs के, तो आपने अपना उसको उस jobs का बताना है कि मैं इस वजह से अपने आप को इसमें ज़्यादा बेस्ट समझता हूँ। तो इसमें एक और बात भी मैं ऐड कर देता हूँ कि काफ़ी लोग जो है ना वो समझ रहे होंगे यहाँ पे कुछ और question करेंगे, वज़ीर आज़म कौन है, यहाँ पे ये कंट्री किसमें है, इसकी इकानमी क्या है, तो इस बारे में आपसे वो कुछ भी नहीं पूछेंगे। आपसे जो वो पूछेंगे, आपने जो अपनी सीवी में मेंशन किया है, जो अपना एक्सपीरियंस, जो स्किल, जो एजुकेशन, अपना नाम, आपका एड्रेस, उस बारे में आपसे वो पूछेंगे। उसके अलावा वो आपसे कुछ भी नहीं पूछेंगे। अब जो हमारे बैक कंट्री में होता है तो वहाँ पे तो वो ये पूछते हैं कि इस टाइम कौन वज़ीर आज़म रहा था, कितने सूबे हैं, अभी कौन वज़ीर आज़म है। हमारी कंट्री में ऐसे इस टाइप के question वगैरह भी करते हैं, जनरल जिनको कह देते हैं कि जनरल नॉलेज के भी करते हैं, लेकिन यहाँ पे आपसे वो ऐसे question नहीं करेंगे जो आपने अपनी सीवी में दिए होंगे उस रिलेटेड, आपके एक्सपीरियंस के रिलेटेड, जॉब के रिलेटेड वो आपसे question करेंगे। तो आप लोगों ने अपने उन question की तैयारी करनी है। वो आपसे फिर ये भी question करेंगे नंबर फोर, या वो हो सकता है या नंबर सिक्स सेवन पे ये करें, लेकिन ये भी question होगा, what do you know about our company या what do you know about Newfoundland and Labrador virtual fair, कि आपने इसको कहाँ पे देखा या आपको किससे पता चला। अगर आपका कोई canada में रिश्तेदार है, फ्रेंड है, तो आप उसका कह सकते हैं कि मुझे फ्रेंड से पता चला है या अपने रिलेटिव से पता चला है जो canada में रहते हैं, या आप अपना सोशल मीडिया का बता सकते हैं कि वहाँ से पता चला है, या यूट्यूब हो गया, टिकटॉक हो गया, ये जितने भी हैं ये सारे सोशल मीडिया में आते हैं। तो आपने कहना है कि सोशल मीडिया से पता चला है या न्यूज़ से पता चला है, या आपने कहा है कि मुझे गूगल से पता चला है, तो आपने इनमें से किसी एक का बता देना है कि मुझे यहाँ से पता चला है। और फिर जो नेक्स्ट question वो आपसे करेंगे वो ये होगा, व्हाट्स your great accomplishment, कि आपकी कामयाबी का राज क्या है, या जो आपका कोई काम किया जाता है तो वो आप कैसे करते हैं। तो आप ये भी कह सकते हैं कि लास्ट ईयर जो था मैंने अपना एक गोल सेट किया था कि मैंने ये ये अपनी अचीवमेंट है या ये मेरा अपना गोल है तो मैंने इसको पूरा करना है। और आप ये भी कहें कि जो मुझे अपना सुपरवाइज़र या मैनेजर मुझे कोई भी काम देता है तो मैं उसको अपने टाइम से पहले उसको करके दे देता हूँ, ये मेरा कामयाबी का राज है। तो वो जो मैनेजर है, मेरा सुपरवाइज़र है, वो खुश होते हैं और मुझे उसका अवार्ड मिलता है। तो आप ये भी कहें कि last year I made award for my achievement. फिर वो आपसे question करेंगे, what's your ideal work environment, कि आप कैसा काम चाहते हैं, आप किन के साथ काम करना चाहते हैं, या आप जहाँ पे काम करें तो वहाँ पे एम्प्लॉयज़ कैसे हों। तो आपने कहना है कि मैं जो काम करता हूँ और ऑलरेडी मैंने जहाँ पे काम किया है, एम्प्लॉयज़ वहाँ पे अच्छे थे, मेरा मैनेजर था, सुपरवाइज़र था, वो फ्रेंडली थे, तो जब ऐसा माहौल हमें मिलता है, फ्रेंडली माहौल मिलता है, तो जो हमें गोल मिलता है हम उसको भी पूरा कर लेते हैं और अपने काम को भी हम पूरा करते हैं। तो मैं तो मैं ऐसे फ्रेंडली माहौल चाहता हूँ जिसमें बंदा काम कर सके और अपना गोल पूरा कर सके। तो इस टाइप के वो आप लोगों से question करेंगे, बाकी इससे हट के कोई भी question नहीं करेंगे। ऑलरेडी मैंने आपके बताया है जो आपको रेज्यूमी में होगा वही question करेंगे। और भी आपको मैं बात बता दूं कि यहाँ पे रेज्यूमी कहते हैं, सीवी नहीं कहते हैं। आपने रेज्यूमी ही कहना है। वो जो रेज्यूमी है वो हमारे साउथ एशिया में कहते हैं, लेकिन canada अमेरिका में यहाँ पे इसको रेज्यूमी कहते हैं और हमारे साउथ एशिया में उसको सीवीज कहते हैं। और आपने खुद भी question करनी है, ऐसा ना हो कि एम्प्लॉयर आपसे करता जाए और आप चुप होकर बैठे रहें, उसके आंसर देते रहें। आप लोग उनसे खुद भी अपने question कर सकते हैं। जो इमिग्रेशन ऑफिसर बैठा होगा आपने उसको भी आंसर करने, आपने उनसे भी question करने हैं। जो एम्प्लॉयर आपका होगा आपने उससे भी question करने हैं। तो वो उनको अच्छा लगता है कि ये हमसे question पूछ रहे हैं। तो इस चीज़ को माइंड नहीं करते हैं कि ये हमसे क्यों ऐसे question पूछ रहे हैं। आप लोगों ने आपका कोई भी question आपके जहन में आ रहा है उस टाइम तो आपने उनसे ज़रूर पूछना है। ये question भी वो आपसे कर सकते हैं। Where do you see yourself five year from now, कि आप अपने आप को अभी से नेक्स्ट पाँच साल तक कहाँ पे देखना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल अभी 2024 है तो दो हज़ार उनतीस तक आप कहाँ देखना चाहते हैं। अगर वो आपको एज ए एसोसिएट वहाँ पे हायर करते हैं, NewFoundland labrador में हायर करते हैं, तो आपने उनको कहना है कि मैं अपने आप को सुपरवाइज़र पे देखना चाहता हूँ, मैनेजर की पोजीशन पे देखना चाहता हूँ, किसी किसी अच्छी पोजीशन पे मैं अपने आप को देखना चाहता हूँ, ये मेरा गोल है। जो एसोसिएट पे मैं अपना काम करूँ, मुझसे सुपरवाइज़र, मैनेजर वो सारे वो मुझसे अप्रिशिएट करें और मुझे वर्क उनको अच्छा लगे। तो जब ये उनको अच्छा लगेगा तो मैं अपना अपने आप को एक अच्छी पोजीशन पे देख सकता हूँ। I hope कि आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल ही होगी। मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।